राज्य चुनाव आयोग द्वारा लिये गए निर्ने का मैं स्वागत करता हूँ ऐसा वक्तव्या पूर्व उर्जा मंत्री चंटर शेखर बावन को लेने किया है पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग ने ग्राउन लेवल पर चाकर यह निर्ने ल साथी बारिश का मौसम भी शुरू हो गया है जिसको देखती भी होनी वाली चुनाव को स्थाखित क्या चाहे ऐसा वक्ति पूर्व उर्जा मंत्री चंडर शेकर बावन को लेने किया इस दोरान उन्होंने आगी कहा कि इलेक्शन कमिशन द्वारा ले गए इस निर्ने का मै स्वाखत करता हूँ संक्रमन महाराष्ट अजुनी आए और जुनी महाराष्ट चिंतागरस परिस्तिती मद्या है तो यह निवन्डू का आपन त्याटिकें थामवाव्या है पर त्यानियसा मतला होता कि हो आम चीप सेक्रेडित पत्र आला है पर आमी त्याटिकानी असमर्ता होत अने सुप्रिम कोटा मदे जर काई अमाला डारेक्शन आले तो निच्छित्मना विप्चार करू सुप्रिम कोटा नी राज्जे निवन्डू कायोगाला निर्देश दिलकी यामदे तनी निर्णा घ्यावा अनि मग राज्जे निवन्डू कायोगाने कालपासन ग्राउंड रियालिटी चा अब्ब्यास करून सर्वाज दिल्ला दिकारेची कॉन्फरन्स करून माराष्ट सरतकार चा उच्छस्तरी अधिकारेची बटा ग्योन में पत्रकार से बात कर रहे थी जिस तोरान उन्होंनी आगी कहा कि मैं चुनाव आयो का आपिनंदर करता हूँ कि उन्होंनी ग्राउंड लिवल का नरिशन कर या निने लिया है कैमरा परसन राजकुमार बहुट के साथ दिशा हैटपार की रिपोर्ट